नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि triz tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, triz tablet को कैसे लेना चाहिए और triz tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि triz tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। ट्रिज एक ब्रांड नेम है। triz tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन सेट्रिजिन 10 mg होता है। triz tablet एक एंटीहिस्टामिन ड्रग क्लास की दवा है। triz tablet का उपयोग सर्दी जुकाम, नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है। सर्दी जुकाम, एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आंखों से पानी आना, आंख, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आदि लक्षणों से राहत पाने के लिए triz tablet का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा डॉक्टर त्वचा पर रैशेस होने पर और त्वचा पर खुजली होने पर भी triz tablet को लेने की सलाह दे सकता है। मधुमक्खी या किसी अन्य कम जहरीले जानवर के काटने की वजह से हुई त्वचा पर रैशेस, सूजन और खुजली को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर triz tablet को लेने की सलाह दे सकता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में triz tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में triz tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे मुंह में सूखापन होना, सिरदर्द होना, शरीर में थकान होना, नींद अधिक आना और उल्टी आने का मन होना आदि साइड इफेक्ट्स triz tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि triz tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। triz tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 6 साल से लेकर 12 साल तक के बच्चों को डॉक्टर ट्रिज 5 mg tablet को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं और 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर ट्रिज 10 mg tablet को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं। triz tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि triz tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। triz tablet के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को triz tablet को लेने के बाद नींद अधिक आती है तो ऐसे व्यक्तियों को triz tablet को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि triz tablet को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नींद आ सकती है। triz tablet प्रेग्नेंट महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी triz tablet का सेवन करना सुरक्षित है। इसलिए जरूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को triz tablet को लेने की सलाह दे सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका triz tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।